Hi guys, how are you? Assalamu alaikum. I hope it's happy, healthy with your family. Thank you so much who coming new person my home. Brother, sister, girl, boy, everyone. Thank you, thank you so much. But in my heart, my beautiful YouTube family. आज की जो बिग बिग breaking news है वो आप लोगों के साथ हम जो है वो शेयर करेंगे, आप लोगों को हम बताएंगे। आपके साथ हम पहले शेयर करेंगे, उसके बाद फिर जिस जिस YouTuber ने क्या क्या किया है वो भी आपसे बातें शेयर कर। लेकिन अभी फ़िलहाल मैं आपको ये बता दूं कि जी जो मैं आप लोगों ने देखा होगा कि मैंने आप वीडियो अपलोडिंग की थी, शायद कुछ लोगों ने नहीं देखा, उसी में मैंने आप लोगों को breaking news दे दी थी कि जी दूध वाले की लाइफ में जो बैठकर लोगों ने जो एक साजिश तैयार की गई थी और एक एक और लाइव थी उसके अंदर साजिश तैयार की गई थी। उसके अंदर ये कहा गया था कि जी sitara के ख़िलाफ़ अब जितने भी प्रूफ है वो अब हम लाना स्टार्ट कर देंगे। वहाँ पे एक पूरा एक ग्रुप था जिन्होंने कहा था व्हाट्सएप के ऊपर अब हम राब्ता करते हैं और हम लोग प्लानिंग करते हैं किस किस ने क्या क्या अब चीज़ करनी है। तो आज मॉर्निंग में वो चीज़ होना शुरू होगी, आज नहीं कल से ही वो होना शुरू हो गई थी कि पहले मरियम की आवाज़ें निकालना शुरू कर दी कि भाई मरियम ने अब ये कह दिया, मरियम की रिकॉर्डिंग सुनाना शुरू कर दी, उसके ऊपर उन्हों का दिल नहीं भरा। तो आज जी उन्होंने जो sitara की जो असगर की, sitara और असगर की जो बातें थी वो उन्होंने लगाना शुरू कर दी, शेयर करना शुरू कर दी। ये तो मैंने आप लोगों को अपनी breaking news में ही बता दिया था कि जी अब ये जो है स्टेप जो है असगर और salma और असगर और salma की जो टीम है वो ये करने वाली है, क्योंकि वो लोग नहीं चाहते कि sitara जो है वो अपना हैप्पी व्लॉग करे या अपनी बच्चों के साथ ज़िंदगी गुजारे। इस तरह उसने आज तैयबा ने स्कूल जाना था, उसका फर्स्ट डे स्कूल था, वो कितनी खुश थी, कितनी हैप्पी थी और उसने अपनी एक नॉर्मल व्लॉगिंग की। लेकिन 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 जब लोग ये देखते हैं ना तो लोगों से बिल्कुल बर्दाश्त नहीं होता, इसलिए उन्होंने आज जो है ये sitara की आवाज़ जो है असगर के साथ जो इन लोगों की बातें हुई थी sitara की, वो इन लोगों ने वीडियो कर दी है लीक। तो इसका मतलब यही है कि ये लोग चाहते हैं कि आग लगी रहे, लड़ाई झगड़ा होता रहे, sitara खामोशी से ना बैठे, लोग गाली गलोच देते रहे, दूसरी साइड से लोग देते रहे, मरियम को निशाना बनाया जाए, नोशी मुल्तानी को निशाना बनाया जाए और sitara को निशाना बनाया जाए। और जी इस पूरे ग्रुप का जो एक सरदारनी है वो तो आप लोगों को पता है वो कौन है, वो salma है जिसके लिए ये लोग काम कर रहे हैं। दूध वाला है, बेबो है, जोहा ब्यूटी वाली है, ये सारे वो जो हैं मिलजुल कर ये जो है ना ये अब्दुल्ला रहमानी जो मेन है आ, जिसकी लाइफ में ये सब प्लानिंग भी हुई थी, ये भी मैं आप लोगों को बता दूं, जहां पर उन्होंने कहा था कि जी आप ये करें और जो आवाज़ें हैं वो आप लीक करना शुरू कर दें, जो जो आप लोगों के प्रूफ है। असगर ने अपनी आवाज़ में उनको कहा था कि आप जी ये करना शुरू कर दें। तो जी ये बहुत सैड न्यूज़ है कि इस तरह नहीं होना चाहिए, नहीं होना चाहिए। जो कुछ भी ये लोग कर रहे हैं ना ये गलत कर रहे हैं। जब एक बात ख़त्म होगी, मट्टी डाल दी, सब कुछ हो गया, लेकिन फिर दोबारा से ये लोग ये काम शुरू करने लग गए हैं। दोबारा से दोबारा से नोशी मुल्तानी इतना प्यारा अपना व्लॉग किया, दूसरे लोगों ने अपनी अपनी लाइफ की तरफ आ गए, लेकिन ये लोग नहीं चाहते, ये लोग नहीं चाहते। अब हम नौशी मुल्तानी की बात करते हैं। पहले हम बात करेंगे नौशी मुल्तानी की, जिन्होंने अपना आज व्लॉग किया और बहुत प्यारा व्लॉग किया। उन्होंने अपनी मीठी मीठी बातों से, अपनी प्यारी प्यारी बातों से उन्होंने मूली के पराठे बनाए और उन्होंने वो खाए और सबने इंजॉय किया। After then she go outside and उन्होंने ग्रोसरी बाय की और उसके बाद वो फिर वापस घर आई एंड she is crying, क्योंकि वो बहुत अच्छी बंदी है, उनका हार्ट बहुत प्यारा है और वो सबको thank you कह रही थी कि आप लोग उनसे इतना प्यार करते हैं। तो चले जी, नौशी मुल्तानी तो आ गई है अपनी नॉर्मल व्लॉगिंग के ऊपर। अब हम दूसरी साइड पे जाते हैं। दूसरी साइड पे अगर हम देखें तो अभी भी लोग जो हैं वो खामोश होकर नहीं बैठे हैं। असगर सलमा, असगर सलमा का ही वो लोग जो है उनका नाम जप रहे हैं। दूध वाले की लाइव में जब उनकी लाइव हुई तो उसके अंदर काफी लोगों ने गुस्सा किया कि असगर अपनी बात से मुकर गया है, असगर जो है वो पीछे हट गया है। असगर ने कहा था कि मैं प्रूफ लाऊंगा, मैं सबूत लाऊंगा और मैं सबको दिखाऊंगा। अब असगर को क्या हुआ? अब असगर जो है वो अपनी बात से पीछे क्यों हटा, सलमा क्यों हटी? और इस तरह की काफी बातचीत उन लोगों की लाइव में हुई। कुछ सिस्टर भी आई जो बहुत बीमार भी थी, उन्होंने कहा कि हम लोग बीमार हैं, हमें स्टिचेस भी लगे हुए हैं और उनको स्टिचेस भी लगे हुए थे, उसके बावजूद भी उस लाइव में आई, बैठी, टाइम दिया और काफी कोसना मारा सलमा को और असगर को। दूसरी साइड पे कुछ बहनें आई, उन्होंने और ज्यादा यल किया और ज्यादा उन्होंने उसके ऊपर गोसब किया कि ऐसा नहीं होना चाहिए, हम तो इस इंतजार में बैठे हुए हैं कि असगर और सलमा सितारा के खिलाफ सबूत लाए और डाले और हम लोग देखें, क्योंकि इन्होंने इतने दिनों से लोगों को जो बेवकूफ़ बनाया हुआ था असगर और सलमा ने जो है वो क्यों उन्होंने इस तरह की हरकत की, इन्होंने जाके जो है सितारा के साथ हाथ क्यों मिला लिया। दूसरी साइड पे कुछ लोग ये भी कह रहे हैं कि जी सलमा अगर खामोश है तो बहुत बड़ी एक आफत, एक तूफान का एक जो है वो इशारा है। अगर वो खामोश है तो इसका मतलब है कोई तूफान आने वाला है, कोई आफत आने वाली है। मतलब लोग इस इस तरह की बातें अपनी लाइवों में बैठकर कर भी रहे हैं और उसके साथ गोसब भी कर रहे हैं। लेकिन जहां तक देखा जाए, जब सितारा और साजिद ने लाइव की तो उसके अंदर जो थे आ, उनके जो भाई आए हुए थे साजिद के, उन्होंने हर चीज़ को कंप्लीट कर दिया, उन्होंने ख़त्म कर दिया कि अभी अब हम अपनी नॉर्मल ज़िंदगी जिएंगे, सब अपनी अपनी ज़िंदगी जिए। लेकिन उसके ऊपर भी खालिद अमीन को भी निशाना बनाया जा रहा है। खालिद अमीन जो है थाली का बैंगन है, वो कभी इधर चला जाता है, कभी वो उधर चला जाता है, वो एक साइड पे नहीं रहता है। कोई भी उसको बुलाता है वो दुश्मनों की लाइवों में भी चला जाता है और वो हेटरों की लाइवों में भी चला जाता है और जो उसके साथ नहीं भी खड़े वो उनकी लाइवों में भी चला जाता है। तो खालिद अमीन को सितारा की लाइव में नहीं जाना चाहिए था, वो सितारा की बातों में आ गया, उन्होंने सितारा और साजिद के साथ राब्ता कर लिया, इसलिए जी जो है इसने भी बहुत गलत किया। तो इसके ऊपर भी बहुत से लोग भड़के, बहुत से लोगों ने बातें की।
मुझे इस चीज़ की समझ नहीं आती। हम लोग इतने दिनों से ये कोशिश कर रहे थे कि सितारा की और खालिद अमीन की, साजिद की या सलमा की, असगर की जो भी बातें हैं वो ख़त्म हो जाए। घर का मसला है, फैमिली का मैटर है, दोनों बहनें हैं, सब मिलजुल कर अपना मसला हल कर ले। और ये जो कुछ भी हो रहा था, गाली गलोच और इधर से टांग खींच, उधर से टांग खींच, ये सब चीज़ें जो है वो ख़त्म हो जाए, अमन सुकून हो जाए, सब अपनी अपनी व्लॉगिंग करें। जिसको जिसके चैनल पर बात करनी है वो एक लिमिट के दायरे में रहकर बात करे, ना कोई गाली, ना कोई गलोच और ना ही कोई इस तरह के गंदे लफ्ज़ यूज़ करे जिसको दूसरा अगर कोई बच्चे भी सुने तो वो ये कहे कि नहीं चलो ठीक है, नॉर्मल है, गाली गलोच नहीं है। लेकिन यहाँ पे लोगों को ये लग रहा है कि सलमा का, सितारा का मसला जो है वो ठंडा हो चुका है, तो अब हम क्या करें, अब हम गाली गलोच किसको देंगे अपनी लाइवों में बैठकर, अब हम वीडियो में क्या डालेंगे। दूसरी साइड पे बेबो देखा जाए वो भी बिल्कुल चैन से नहीं बैठी हैं, वो कभी कोसो को बीच में ले आती हैं, कभी वो सितारा को बीच में ले आती हैं, कभी उसको बीच में ले आती हैं। कुछ लोग तो ये भी कह रहे हैं कि जो बेबो ने किया है पिक्चरें ला लाकर मरियम की या सितारा की, वो बहुत अच्छा किया है। कुछ लोग इस तरह की भी हद तक गिर चुके हैं कि वो बेबो के काम को अप्रिशिएट कर रहे हैं और कह रहे हैं कि जी बेबो ने जो किया वो बिल्कुल सही किया, दूध वाले ने जो किया बिल्कुल सही किया, दूध वाले को सितारा के साथ ऐसा ही करना चाहिए था। लेकिन जो लोग भी इस तरह की बातें करें वो गलत कर रहे हैं। अगर आपको किसी के साथ वफादारी निभानी है तो मरते दम तक आपको वफादारी निभानी ही है, चाहे दुनिया इधर की उधर हो जाए। तो ऐसे लोग जो बदल जाते हैं, जो इधर उधर चले जाते हैं, तो वो वफादारी ना होती है ना उनको हम बंदे कह, उन बंदों के ऊपर कोई भी इतबार नहीं कर सकता। अगर कोई किसी को बहन बनाकर पीछे हट जाता है तो इसका मतलब है कि वो कभी भी किसी के साथ भी कोई भी धोखाबाजी कर सकता है। तो जी ये थी आज की बिग बिग breaking news जो आप लोगों के साथ हमने शेयर की है कि यूट्यूब के ऊपर क्या क्या हो रहा है। दूसरी बात पे जाएं, हम सैरा सुल्तानी के ऊपर भी बात करते हैं। सैरा सुल्तानी जो है वो बहुत अच्छी हैं, बहुत प्यारी हैं, अपनी व्लॉगिंग करती हैं। आप लोगों ने देखा होगा कुछ अरसे पहले उनके और उनके हस्बैंड की डिवोर्स और इस तरह की बातें चल रही थी। कुछ लोगों ने सितारा सैरा सुल्तानी के ऊपर उनको भी बुली किया गया, उनकी भी टांगें खींची गई, उनके ऊपर भी कीचड़ उछाला गया, उनके हस्बैंड को लेकर, उनके बच्चों को लेकर, मतलब इतना उनको इतना उनको let down कर दिया गया। लेकिन उसके बाद भी चीती बंदी हैं, वो अपनी व्लॉगिंग पे वापस आ गई हैं। She is come back और she making good vlogging. और कल तो उन्होंने बाइक भी जो है वो चलाई है और बहुत अच्छी और बहुत प्यारी लग रही थी और नमाज रोज़ा भी बहुत बाकायदगी से करती हैं, अपनी वीडियो में हमें शो कराती हैं। She is big TikToker और वो टिकटॉक के ऊपर अपनी वीडियो भी बनाती हैं, उधर भी वो अपलोडिंग करती है और यूट्यूब चैनल है और उसके ऊपर भी अपनी वीडियो अपलोडिंग करती हैं। तो और जो इनका बच्चों के साथ एक बॉन्डिंग है वो देख के हम लोग बहुत खुश हो जाते हैं कि ऐसी बच्चों के साथ बॉन्डिंग होनी चाहिए कि माँ अपनी हर दिल की बात, हर दुख सुख जो अपने बच्चों के साथ शेयर करे, और वो करती भी हैं क्योंकि उनसे पहले उनके जो हस्बैंड थे वो डाई हो चुके थे। उसके बाद जब उनके बच्चे छोटे थे तो उन्होंने जो है सेकंड जो मैरिड की थी, जो अब उनके हस्बैंड उनको छोड़ के जा चुके हैं, उन्होंने जितना उनका इस्तेमाल करना था सिस्टर का उन्होंने कर लिया, लेकिन अब जो है अब दोनों अलग हैं, वो अलग रहते हैं और ये अलग रहते हैं। लेकिन उसके बावजूद भी उसके बावजूद भी लोग जो हैं इनको सायरा सुल्तानी को जो है वो जीने नहीं दे रहे, इनको परेशान कर रहे। इसलिए कुछ दिन वो लोग जो थी वो व्लॉगिंग नहीं कर रही थी, काफ़ी वो डिप्रेशन में चली गई थी लोगों की बातें सुन सुनकर। जिस तरह सितारा के साथ हुआ कि सितारा डिप्रेशन में चली गई, सितारा कुछ दिन उसने व्लॉगिंग नहीं की, सेम जो था वो सायरा सुल्तानी के साथ हो रहा था। खैर सितारा की तो बहन उसको धोखा दे रही थी, कीचड़ उछाई थी। यहाँ पे इनका हस्बैंड इनको सायरा सुल्तानी का वो हस्बैंड जो है वो धोखा दे रहे थे, उनको परेशान कर रहे थे। किस चीज़ के लिए? चार पैसों के लिए, नाम के लिए। अपना चैनल उन्होंने बनाना था, वो उन्होंने बना लिया। अब क्या हुआ, अब उनका नाम ले लेकर बस हर टाइम जो है वो सायरा सुल्तानी कोई ना कोई मैसेज, कोई ना कोई मैसेज वो भेजते रहते हैं। लेकिन कल जो उन्होंने वीडियो अपलोडिंग की है तो बहुत अच्छी लग रही थी, वो बाइक जो है वो चला रही थी, उसके बाद वो घर वापस आई, खाना बनाया, अपने बच्चों को दिया और उसके साथ उन्हें खुद खाया। और एक और औरत है जो सब्सक्राइबर ही है उनको, जो उनको बुली करती, तंग परेशान करती, उनको थ्रेट देती हैं, उनको भी चार बातें उन्होंने बड़े प्यार से, बड़े अपने अंदाज से सुनाया। तो जी ऐसी चीती बंदियाँ होनी चाहिए जो अपने हक सच के लिए लड़े, हक सच के लिए आवाज़ उठाए, जैसा हमारी सितारा है, जैसा सायरा सुल्तानी है, ये लोग अपने अपने हक के लिए आवाज़ उठा रही हैं और चीती बंदियां हैं और चीतों की तरह ये लोग काम कर रही हैं। और ऐसी औरतों को हम लोग अप्रिशिएट करते हैं इन लोगों के काम की कि डरती नहीं है बल्कि उल्टा डराती हैं। जी गाइस, तो आज की तो जी ये थी बिग बिग breaking news. आएंगे नेक्स्ट breaking news के साथ। ये कौन सा YouTuber है, कौन क्या कर रहा है, कौन क्या बात कर रहा है, कौन क्या गॉसिप कर रहा है, और सब चीज़ें आप लोगों के साथ हम लोग करेंगे शेर और शेर। जी गाइस, टेक केयर, अल्लाह हाफिज एंड बाय गाइस।